अब डर नहीं लगता है मुझे। इसलिए अगर आपको लगता होगा कि आप लाठी लेकर मेरे सामने आकर खड़े हो जाएंगे, मुझे समाज से निकालने का डर दिखाएंगे या फिर जान से मारने की धमकी देंगे, तो भी मैं नहीं बदलूंगा। ना मेरी नीयत बदलेगी, ना मैं डर जाऊंगा, क्योंकि ये सब बचपन से देखा है मैंने, बचपन से यही झेला है मैंने। इसलिए आप मुझसे मत उलझिए, ना ही मैं आपसे उलझने आऊंगा। आप अपना काम कीजिए, मैं मेरा काम करूंगा। और एक बात, जिस विद्यालय जाने से आप मुझे रोक रहे हैं, उसी विद्यालय में अपने बच्चों को भी भेजिए, ताकि वो भविष्य में अपनी रोजी रोटी कमाना सीखे, ना कि किसी के रास्ते में आकर ऐसे लाठी लेकर खड़े हो जाना। किसी का रास्ता रोकने वाला कभी समृद्ध नहीं हो सकता। चलता हूं। और और क्या फर्क पड़ता है मैं किस जात का हूं? क्या फर्क पड़ता है कि मेरे जाति का कोई भी आज तक दसवीं तक नहीं पढ़ सका? मुझे तो नहीं पड़ता फर्क, और ना ही आगे पड़ेगा, क्योंकि बचपन में पहली बार हाथ में किताब देकर बाबा ने कहा था, संघर्षों से लड़ना है तो इन किताबों को हथियार बनाओ। और इसी हथियार से मैं आज तक जिंदगी की एक भी लड़ाई नहीं हारा। आगे भी यही मेरा साथ देंगे और मुझे पूरा विश्वास है आगे भी मैं कोई भी लड़ाई नहीं हारूंगा। अब आप चाहे मुझे जितना आजमाना चाहते हैं आजमा लीजिए।